नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जिस business की बात करने वाले हैं वो business करने के लिए कोई मशीन नहीं चाहिए, कोई मैन्युफैक्चरिंग करने के झंझट नहीं है, कुछ पैकिंग करने का झंझट नहीं है, किसी तरह का कोई गारंटी वारंटी देने का कस्टमर को झंझट नहीं है। एक ऐसा प्रोडक्ट है जो बहुत ही आसानी से आप जिसका business कर सकते हैं, जो गर्मी बरसात ठंडी हर मौसम में चलता है, बारह महीने चलता है और जिसे बेचने का कोई प्रॉब्लम भी नहीं है, ईजिली बिक जाता है। तो आखिर कौन सा business है, कौन सा प्रोडक्ट है, कैसे करना है, इन्वेस्टमेंट कितना होगा, प्रॉफिट कितना देखने को मिलेगा, तो ये सब के बारे में इस वीडियो में चलिए अब विस्तार से हम जानते हैं। तो दोस्तों हम बात कर रहे हैं ए फोर साइज़ पेपर के बारे में। इसका business अगर आप करते हैं तो बहुत ही अच्छा इनकम आपको देखने को मिलता है बारह महीने। ये पेपर जो है 500-500 के बंडल में आते हैं, जिसे आ, सेल करना होता है आपको। इसे करने से पहले आपको ये जान लेना है कि मार्केट में ये जो पेपर है हर जगह ये यूज़ किया जाता है, जैसे कि जेरॉक्स के दुकानों पे, स्टेशनरी शॉप्स में, बहुत सारी चीज़ों के लिए। तो मार्केट में इसकी डिमांड जो है वो हमेशा बनी रहती है। इसीलिए नॉर्मली पेपर जो है, ये जो पेपर है जी एस एम के आधार पे ये मार्केट में बिकता है, चलता है। जैसे कि सत्तर जी एस एम, पचहत्तर जी एस एम, अस्सी जी एस एम करके मार्केट में ये ज़्यादा बिकता है। तो दोस्तों ये जो आ, मैंने आपको बताया कि भाई सबसे पहले तो ये बता दूं कि जिनको ये जी एस एम क्या है ये पता है, और जिनको ये भी पता है कि ये पेपर जी एस एम के ज़रिए मतलब तरीके से क्यों बिकता है, जिनको पता है बहुत अच्छी बात है, पर जिनको नहीं पता है वो वीडियो में मैं अभी बताता हूँ, ज़रा गौर से सुनिएगा तो आपको पता चल जाएगा। देखिए ये जी एस एम आखिर क्या है अगर आप पूछेंगे, आपको नहीं पता है तो, तो जी एस एम का मतलब है ग्राम पर स्क्वायर मीटर, यानी कि एक मीटर बाय मीटर का पेपर जो है उसमें कितना वज़न है, कितना भार है, कितना मोटा है, ये पेपर में मापने के लिए जी एस एम का इस्तेमाल किया जाता है, जी एस एम के ज़रिए मापा जाता है। तो जितना ज़्यादा बढ़ा हुआ जी एस एम होगा, पेपर जो है उतना ही ज़्यादा वज़नदार होगा, उतना ही अच्छा होगा, ऐसा माना जाता है। वैसे पेपर की क्वालिटी जो है चेक करने के लिए सिर्फ जी एस एम नहीं देखा जाता, पर मार्केट में जी एस एम के आधार पर ही ज़्यादा जो है ये काम चलता है। और सत्तर से अस्सी जी एस एम वाला जो पेपर है वो ही ज़्यादा मार्केट में चलता है। तो अगर आपको इस business को करना है तो सत्तर से अस्सी जी एस एम वाला पेपर जो है उसे ही आपको ख़रीदना है। इस business को शुरू करने के लिए सबसे पहले आपको जगह चाहिए होगा। वो जगह आप गोदाम के रूप में कहीं पे ले सकते हैं, या फिर आप अपने घर पे ही माल रखने के लिए अगर जगह है तो वहाँ पे भी माल रख के business की शुरू जो शुरुआत जो है वो आप कर सकते हैं। या फिर आप ऐसा भी कर सकते हैं कि अगर आपको जो है जैसे कि घर में अगर जगह है तो घर में, या फिर कहीं पे आप गोदाम ले सकते हैं तो वहाँ पे, या फिर अगर मान लीजिए, लेकिन कहने का मतलब ये है कि अगर आप ये गोदाम ले रहे हैं तो चाहे आप मार्केट एरिया में लीजिए, चाहे आप जहाँ से भी कीजिए, आपको बस ये ध्यान रखना है कि आप जहाँ पे गोदाम बना रहे हैं इस प्रोडक्ट को रखने के लिए, फिर चाहे वो घर में गोदाम के रूप में माल रख रहे हैं या फिर किसी गोदाम में ही आप मतलब गोदाम को रेंट पे लेके वहाँ पे माल रख रहे हैं, आपको ध्यान में रखना है। पहला चीज़ ये कि भाई वहाँ पे चूहे ना हो। जहाँ पर भी आप गोदाम बना रहे हैं, जहाँ पर भी ये माल रख रहे हैं, पेपर ख़राब ना हो, इसके लिए वहाँ पे ध्यान देना है कि वहाँ पे चूहे ना हो। इस बात का श्योरिटी आपको रखना है पहले, उसके बाद उस जगह पे आपको माल रखना है। दूसरा चीज़ जो ध्यान देना है वो ये कि जहाँ पर भी आप ये जो पेपर रख रहे हैं, माल रख रहे हैं स्टॉक के तौर पर, तो वहाँ पर किसी भी तरीके से पानी वगैरह गिरा हुआ ना हो या पानी का कोई मतलब प्रॉब्लम ना हो, ताकि पेपर जो है वो पानी की वजह से ख़राब ना हो, पेपर जो है वो बचे रहे, चाहे चूहे से हो या पानी से हो, किसी भी तरह से ये बचे रहे, ख़राब ना हो, इस बात का आपको ध्यान रखना है। तो ऐसी जगह पे आपको जो है गोदाम के तौर पर इस माल को रखना है। इस business को अगर आप करना चाहते हैं तो दो तरीके से आप कर सकते हैं। देखिए, पहला तो ये तरीका है कि आप जो है पेपर के बड़े-बड़े रोल आते हैं उन्हें आप खरीद लीजिए, फिर उन्हें जो है आप कटिंग करवाइए प्रॉपर साइज़ में, उसके बाद फिर जो है इसे पैक कीजिए और फिर इसे आग, आगे आप बेच दीजिए। दूसरा जो तरीका है वो ये है कि बड़े-बड़े ब्रांड्स के, बड़े-बड़े कंपनीज़ के जो पेपर ऑलरेडी बने हुए मिलते हैं, पैक किए हुए, आप मार्केट से उन्हें होलसेलर, बड़े जो होलसेलर हैं उनसे आप खरीद लीजिए और फिर आगे इसे आप अपना प्रॉफिट मार्जिन जोड़ के आगे इसे बेच दीजिए। अब जो पहला ऑप्शन है मेरे हिसाब से जो शुरू कर रहे हैं वो बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि उसमें काफ़ी इन्वेस्टमेंट भी है, काफ़ी प्रॉब्लम भी है, झंझट भी है। अगर आप business की शुरुआत कर ही रहे हैं तो आपको दूसरा वाला ऑप्शन करना चाहिए, यानी कि रीसेल करने का काम जो है वो आपको करना चाहिए और business की शुरुआत करनी चाहिए। आप अपने लोकल मार्केट से, लोकल जो होलसेलर्स हैं उनके पास से आप क्या कीजिए कि ए फोर साइज़ के जो पेपर्स हैं वो आप खरीदिए। उन, उनको ख़रीदने के बाद आप क्या कीजिए, बस आगे इसे आपको बेचना है। किन लोगों को बेचना है वो भी आगे हम आपको बताएंगे। तो आप क्या कीजिए कि बस बड़े-बड़े जो होलसेलर्स हैं जो लोकल मार्केट में, लोकल एरिया में आपके हैं, उनसे ए फोर साइज़ के पेपर्स आप खरीदिए, ठीक है, जितना आपका बजट है उस हिसाब से, और फिर आगे इसे बेचने का काम शुरू कर दीजिए। शुरू में आप लोकल होलसेलर्स के साथ जो है आप शुरू कीजिए business को, पाँच छः महीना साल भर आप इस business को उनके साथ माल खरीद के करते रहिए। इस दौरान जो है आप business को जमाइए, मार्केट में खुद को स्टेबल कीजिए, कस्टमर जो बेस है वो बनाइए। उसके बाद अगर आप चाहते हैं कि भाई इन इनके साथ साथ अगर आप चाहते हैं कि बाहर से आप, जैसे ये ए फोर साइज़ का जो पेपर है ये बाहर से भी इंपोर्ट होता है। अब ये भी बता देता हूँ, जब बात उठी ही है कि बाहर से इंपोर्ट होता है तो कहाँ से होता है।
तो देखिए, इंडिया के बाहर से जो देश है जहाँ से ये जो ए फोर साइज़ का पेपर इंपोर्ट किया जाता है इंडिया में, वो देश है इंडोनेशिया, ब्राज़ील, थाईलैंड, चाइना और भी कई देश हैं। मैंने बस एग्जांपल के लिए कुछ देशों का नाम लिया है। तो यहाँ से इंपोर्ट किया जाता है। लेकिन आपको ये भी बता दूँ कि आप शुरुआत में बिल्कुल भी वो ऑनलाइन पे डायरेक्ट किसी सप्लायर से कांटेक्ट करके आप किसी को ऑर्डर मत दीजिए, किसी को पेमेंट मत कीजिए, वरना आपका पैसा भी पानी हो जाएगा और आपको प्रोडक्ट भी नहीं मिलेगा। इसीलिए आपको अगर बाहर से कभी इंपोर्ट कराना है तो फिर आपको करना यह है कि जो ऑलरेडी इंडिया में पहले से जो जो लोग जो हैं इस चीज़ को इंपोर्ट करते हैं, ए फोर साइज़ के जो पेपर है, जो लोग ऑलरेडी बाहर से इंपोर्ट करते हैं, जो इंपोर्टर हैं भारत में, उनका आप पहले कांटेक्ट मतलब उन उनसे पहले आप कांटेक्ट कीजिए, उनके बारे में पहले आप जानकारी इकट्ठा कीजिए, फिर उनसे कांटेक्ट कीजिए और फिर उनसे कहिए कि भाई आपके ज़रिए मुझे जो है माल मंगवाना है। तो जब आपका माल आता है तो उसमें आप मेरा भी इतना माल आप ऐड कर दीजिए, मंगवा दीजिए, बदले में आप जो भी कमीशन चार्ज कीजिएगा मैं आपको दे दूंगा। तो वो लोग मंगवा देते हैं, आपका माल आ गया इजीली और फिर उनको जो कमीशन बनता है वो थोड़ा दे दीजिएगा, वो मंगवा आपका मंगवा देते हैं। तो इस तरह से आप कर सकते हैं। लेकिन डायरेक्ट किसी ऑनलाइन पे बैठ के आप अलीबाबा या कोई और बाबा इसके ज़रिए जो है आप वो किसी जो सप्लायर है बाहर, इंडिया के बाहर, उससे कांटेक्ट करके आप माल मंगवाने का जो रिस्क है वो मत लीजिएगा, वरना आप लॉस में जाएंगे, आपको वो लोग ठग लेंगे। तो ये एक तरीका है, मैंने आपको इसलिए बता दिया। खैर, तो अब ये भी है कि देखिए ए फोर पेपर जो है वो किस प्राइस पे मिलता है अगर आप इंपोर्ट करेंगे, तो ये भी मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए सौ से एक सौ दस तक में इंपोर्ट प्राइस जो है पड़ता है ए फोर साइज़ पेपर का। अब उसे होलसेल के तौर पर अगर आप, आप बेचिएगा तो 120 से 130 तक पड़ता है। रिटेल में अगर आप करते हैं तो 140 से 150 तक, जो कि कस्टमर तक पहुंचते पहुंचते 170 से 180 तक हो जाता है। एक सौ सत्तर, एक सौ अस्सी तक में कस्टमर को इजीली बेचा जाता है। तो ये प्राइस रेट होता है। अगर आप शुरू कर रहे हैं इस business को तो सबसे पहले तो ये है कि भाई आपको पहले इस पूरे business के फॉर्मेट को समझना होगा, business के बारे में जानकारी इकट्ठा करनी होगी। जैसे मैंने आपको कहा कि लोकल जो होलसेलर्स है वो कौन है आपके, वो आपको जानकारी इकट्ठा करनी होगी। कौन जो होलसेलर है वो किस रेट पे आपको प्रोडक्ट दे रहा है, माल दे रहा है, ये जानना होगा। फिर जहाँ से आपको सही लगे वहाँ से आपको माल उठाना है। और जहाँ तक बात रही इंडिया के बाहर से इंपोर्ट करने की, तो वो भी मैंने आपको बता दिया कि जो ऑलरेडी इंडिया में इंपोर्ट करते हैं उनके बारे में पता लगाइए, फिर उनसे कांटेक्ट कीजिए और उनके ज़रिए आप माल जो है इंपोर्ट करवाइए, डायरेक्ट खुद मत कीजिए।
तो अब अगर बात इन्वेस्टमेंट की आती है कि भाई आपने तय कर लिया, जानकारी भी इकट्ठा कर ली, सब कुछ हो गया, अब आपको business शुरू करना है तो कम से कम में कितना इन्वेस्टमेंट लगा के इस business को आप शुरू कर सकते हैं? तो केवल पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार के इन्वेस्टमेंट में आप इस business को ईज़िली शुरू कर सकते हैं। और जैसे मैंने कहा कि अब पंद्रह बीस हज़ार रुपये आप लगा के business शुरू करेंगे तो भाई इस business को आपको सबसे पहले जमाने का है, कस्टमर बेस बढ़ाने का है, मार्केट में खुद को स्टेबल करने का है। इसीलिए बहुत ज़्यादा मात्रा में आपको माल नहीं खरीदना है, पंद्रह से बीस हज़ार के अंदर जितना भी माल आता है उतना ही आपको खरीदना है। फिर आने वाले टाइम में जब आप जो है खुद को जमा लेते हैं, कस्टमर बेस बना लेते हैं, तब आप क्या करें कि लाख रुपया, डेढ़ लाख रुपया तक का इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं और ज़्यादा मात्रा में माल जो है आप मंगवा सकते हैं, खरीद सकते हैं। प्रॉफिट की बात अगर करते हैं तो शुरू में देखिए ऐसा है कि पाँच से दस रुपया तक का एक बंडल या फिर एक रीमा जो है वो उस पर मिल जाता है। मान के चलते हैं कि अगर एक बंडल पे दस रुपया प्रॉफिट होता है आपको, तो बाद में वही चीज़ आप जो है बीस रुपये, पच्चीस रुपये तक का प्रॉफिट आप देख सकते हैं। अब बार आ, बात आती है कि भाई इसे बेचना कहाँ है, तो इसे बेचने के लिए सबसे पहला ऑप्शन तो ज़ेरॉक्स वाले लोग हैं, फिर स्टेशनरी वाले हैं, फिर जहाँ जहाँ भी ए फोर साइज़ के पेपर की खपत होती है, इस्तेमाल होता है, वो लोग हैं। तो इन सभी लोगों को सभी जगहों पर आप जो है अपना प्रोडक्ट बेच सकते हैं। बात यह भी है कि भाई इस business को करने के लिए क्या लाइसेंस लगता है, तो लगता है, लेकिन जो दो लाइसेंस लगते हैं मैं आपको बता देता हूं और कब लगता है वो भी बता देता हूं। तो लाइसेंस के तौर पे जीएसटी नंबर आपको चाहिए होगा, जो कि शुरू में आपको ज़रूरत नहीं है, बाद में आप जीएसटी नंबर ले सकते हैं जब आपका business जो है वो बड़े लेवल पे पहुंच जाए। दूसरा जो आपको शुरुआत में चाहिए होगा वो है नगर निगम की परमिशन। तो ये दो लाइसेंस है जो आपको चाहिए होता है इस business को करने के लिए, इसके अलावा कोई और लाइसेंस नहीं चाहिए। तो ओवरऑल अगर देखें तो ए फोर साइज़ का जो पेपर है, इसका अगर होलसेल बिज़नेस आप करते हैं या फिर आप रिटेल भी करते हैं, दोनों ही तरह के business में आपको अच्छा खासा प्रॉफिट जो है वो देखने को मिलता है। और अगर आपको ये इसकी जानकारी चाहिए तो आप अपने एरिया में जहां आप रहते हैं वहां पे अगर आप निकल के जाके देखेंगे, मार्केट मार्केट सर्च करेंगे, रिसर्च करेंगे, तो आपको पता चलेगा कि हाँ, जो लोग पहले से इस business को कर रहे हैं वो अच्छा खासा इनकम इस business से करते हैं। तो ये बहुत ही अच्छा business ऑप्शन है, अगर आप इस business को करना चाहते हैं तो बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। नमस्कार।